लौट आया Vikrant और Sayuri ने फिर से देखा Vikrant को।
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
सीरियल वो तो है अलबेला में आप देख रहे हैं कि Sayuri घर लौट आई है, कान्हा और Sayuri एक हो गए हैं। क्योंकि Sayuri ने इन एक सालों में बहुत कुछ सहा है, ऐसे में कान्हा उसके लिए सरप्राइज प्लान करता है। इन एक सालों में जितने भी फेस्टिवल उसने मिस किए हैं, अपना बर्थडे मिस किया है, वो सारी खुशियाँ एक साथ कान्हा उसे देना चाहता है। छत पर आप देखेंगे कान्हा बहुत खूबसूरत सा उसका बर्थडे सरप्राइज प्लान करेगा, साथ ही यहाँ और कई चीज़ें करेगा, Sayuri को ऊपर लेके आएगा और उसे ये खुशी देना चाहेगा। इसी बीच आप देखेंगे माँ और कान्हा की कन्वर्सेशन होती है, जहां माँ कान्हा से कहती है कि उसे Sayuri को लेकर कुछ परेशानी है और वो जो परेशानी बयां करती है वो सुनकर I am sure आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। माँ यहाँ कान्हा से पूछती है कि पहले ये चेक करो कि वो बच्चा तुम्हारा है या फिर Vikrant का, और Sayuri वहाँ उसके साथ पत्नी की तरह रहती थी, यानी बहुत सारे सवाल करती है माँ कि इन एक सालों में Vikrant के साथ Sayuri का क्या रिश्ता था। ये सारी बातें माँ की सुनकर कान्हा भड़क जाता है, उसे अपनी Sayuri पर विश्वास है और वो यहाँ माँ से कहता है कि इस तरह की बातें कोई ना करे। खैर ये बातें Sayuri सुन लेती है। Sayuri जब कान्हा के साथ छत पे आती है तो खुद ही ये बात कहती है कि कान्हा मुझे पता है तुम क्यों परेशान हो, क्योंकि तुम्हें इस बात को लेके परेशानी है कि मैं एक साल तक Vikrant के साथ एक ही घर में उसकी पत्नी बन के रहती थी, तो मेरा और उसके साथ क्या रिश्ता था। Sayuri यहाँ पर सफाई देती है कि उस पर सिर्फ और सिर्फ कान्हा का ही हक था और हमेशा रहेगा। कान्हा यहाँ उसे चुप कराता है और कहता है मेरा ऐसा कोई भी सवाल नहीं है और आज के बाद तुम कसम खाओ, प्रॉमिस करो कि हम पीछे मुड़ के कभी नहीं देखेंगे। वहीं आप देखेंगे फिर से सब चीज़ें भुलाकर कान्हा Sayuri के साथ सेलिब्रेट करना चाहता है, लेकिन अचानक से Sayuri को Vikrant दिखता है। एक बार फिर से Vikrant का खौफ Sayuri के चेहरे पर नजर आता है। आपको एक बात याद होगी, जब वो गाड़ी जली थी जिसमें Vikrant था और जब पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की तो Vikrant की बॉडी या उसकी लाश गाड़ी में नहीं मिली थी। तो कहीं ना कहीं मेकर्स ने ये क्लू छोड़ दिया था कि Vikrant जिंदा है, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि Vikrant लौट आया है और एक बार फिर से कान्हा और Sayuri की ज़िंदगी में फिर से प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। क्या होता है शो में आगे, ये सारे ट्विस्ट, सारे अपडेट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।